हाल ही में आरटीआई से एक जानकारी सामने आई थी, जिसके तहत प्रिंटिंग प्रेस से भेजे जाने और रिजर्व बैंक तक पहुँचने के बीच पाँच सौ रुपए के करीब एक सौ छिहत्तर करोड़ नोट गायब होने की खबर थी। अब आरबीआई की तरफ से इस खबर पर सफाई आ गई है। बैंक ने पाँच सौ रुपए के नोट गायब होने की खबरों को गलत बताया है और कहा है कि सभी नोटों का पूरा हिसाब रखा जाता है। छपाई के बाद नोट रिजर्व बैंक भेजने और उसके मिलान की एक मजबूत व्यवस्था है। साथ ही आरबीआई ने यह भी कहा है कि आरटीआई से मांगी गई जानकारी में कुछ प्रिंटिंग प्रेस ने सिर्फ नए नोटों की जानकारी दी है, जबकि कुछ पुराने नोटों की जानकारी भेजी गई है।